Hello friend, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाए हैं बहुत सॉफ्ट और मुलायम सी रेसिपी। आप गेस करके बताइएगा इसका नाम क्या है। इसका नाम मैं लास्ट में ज़रूर बताऊंगी आप लोगों से। तो ये बनाना बहुत इजी है और सभी को पसंद आने वाली है, बड़ी मज़े की ये रेसिपी है। तो इसको किस किस चीज़ों से बनाया जाता है, जो जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए सब स्टेप बाय स्टेप करके मैं अपनी वीडियो में बताती जाऊंगी और सभी बातों को फॉलो करते हुए आप भी बनाएंगे तो इसी तरह से सॉफ्ट और मुलायम बनकर रेडी होगा। बहुत टेस्टी और लंबे समय तक तो नहीं कर सकते, बस दो से तीन दिन इसको आप स्टोर करके रख सकते हैं और खा भी सकते हैं, अपने परिवार में खिला भी सकते हैं। जिसको भी खिलाएंगे सभी इसके दीवाने हो जाएंगे, इतना सॉफ्ट और मुलायम मज़े की ये रेसिपी है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक पतीला लिया है, पतीले में एक कप पानी मैंने रखा है और गैस को ऑन कर दिया है। गैस को मैंने हाई मीडियम पे ही किया है। पानी को गुनगुना कर लेंगे और इसमें एक कप भर के चीनी ऐड कर देंगे। चीनी को भी अच्छे से चला करके घोलेंगे, जब तक ये मेल्ट नहीं हो जाएगा तब तक हम इसको चलाते रहेंगे कंटिन्यू। तो चला चला करके इसको घोल तैयार करना है और जब ये चीनी घुल जाएगी तब इसमें हम उसी कप से एक कप भर के दूध ऐड कर देंगे। आपके पास जिस चीज़ का भी दूध हो, गाय का हो या भैंस का हो या फुल क्रीम हो या टोन मिल्क हो, जो भी हो उसमें आप एक कप भर करके मिला सकते हैं। मैं इसमें क्रीमी वाला दूध यूज किया था, उस पर मलाई था दूध में, तो एक कप मैंने भर कर इसमें डाल दिया है और अच्छे से इसे चलाते हुए गर्म करेंगे। जब तक एक बात का विशेष ध्यान रखिएगा, जिस कप से हमने दूध नापा है उसी कप से हमें सारी मेजरिंग करना है और सभी बातों को फॉलो करते हुए बनाएंगे तो आप चला करके इसको अच्छे से मैंने गर्म कर लिया है। गर्म करने के बाद इसको अच्छे से ढक करके रखेंगे। जब तक हम बाकी का जो भी इंग्रेडिएंट्स रेडी करेंगे तब तक इसको गर्म ही रखना है। इसमें दो से चार मैंने इलायची, साबुत इलायची डाल दिया है। आप चाहो तो इलायची पाउडर भी यूज कर सकते हो। तो अच्छे से इसका छिलका हटा करके डाला है और छिलका और उसका बीज दोनों डाल दिया उसी में और उसको ढक करके रख दिया है। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में मैंने एक कप भर के गेहूं का आटा, जो घर में नॉर्मली आटा होता है, उसको लिया है और बारीक जो मैदा वाली छन्नी होती है उसी से दो से तीन बार इसको छान लिया है। आप उससे जब भी बनाना तो छान के बनाना। आप चाहो तो मैदे में बना सकते हो, गेहूं का आटा में बना सकते हो, बट मैंने गेहूं का आटा जो घर में होती है उसी से मैंने बनाया है। अच्छे से चलाना है इसको, गैस को लो मीडियम पे रखना है और अच्छे से इसको भूनना है। जब तक कि इसमें से खुशबू ना आ जाए तब तक हम इसे चलाते हुए भूनेंगे, क्योंकि हमारा जो आटा है एकदम बारीक हो गया है ना, तो ये जलने का चांस भी रहता है। तो इसे इसीलिए इसको लगातार चलाते हुए भूनेंगे और जब तक इसमें से धीमी धीमी खुशबू ना आने लगे तब तक हम इसको चलाते हुए भूनेंगे और लो मीडियम पे ही गैस को रखना, बिल्कुल लो कर देना है।
और भूनते भूनते थोड़ा सा जब ये भून जाए तो इसमें मैंने थोड़ा सा कोकोनट, आप चाहो तो पाउडर ऐड कर सकते हो या कद्दूकस करके डाल दो, या अपने मनपसंद कोई ड्राई फ्रूट भी यूज कर सकते हो। इसको भी लगातार चलाते हुए भूनेंगे। और तीन से चार चम्मच मैंने इस दूध की मलाई ली है। ये मेरा दो शाम और सुबह का मलाई है दूध का, वही है। मैंने इसमें चार, तीन से चार चम्मच ऐड किया है और अच्छे से चलाते हुए फिर इसको भी भूनेंगे। आप चाहो तो घी को भी इसमें ऐड कर सकते हो। आपके पास अगर दूध की मलाई ना हो तो घी में भी इसको भून सकते हो। और जो और जो मैंने दूध और चीनी का घोल बनाकर रखा था उसको गर्म ही रखा था और इसी समय उसको डाल करके चलाते हुए पकाएंगे। लगातार इसको चलाएंगे ताकि इसमें कोई लम्स या गुठलियाँ ना पड़ें। तो लगातार चलाते हुए इसको भूनना है और गैस को लो मीडियम पे ही रखना है और भून चलाते हुए इसको पकाएंगे तो मेरा मिश्रण इस स्टेज पर आ पहुंचा है। देख सकते हैं आप कितना थिक हो गया है। और इसी समय गैस को मैं बंद कर दूंगी। और इस mithai की खास बात यह है कि जो हम घर में नॉर्मली चम्मच खाने के लिए यूज करते हैं उसी से हमें इसका शेप देना है और इसका शेप बहुत अच्छा निकल कर आता है। आप खुद ही देखोगे तो बनाना पसंद करोगे। मैंने दो चम्मच की सहायता से इसको बना रही हूँ। अच्छे से इसको प्रेस करते हुए दबा करके थोड़ा सा इसको खींचना है और अपने आप ही अपना शेप ले लेता है। थोड़े से हाथों से इसको चिकना करके और निकाल लेंगे इस चम्मच से। इतना अच्छा लगता है जब हम इसको बना कर रखते हैं तो जी करता है कि इतना अच्छा इसका शेप निकल कर आता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है। और फिर से मैं एक और बनाकर दिखा दे रही हूँ कि इसी तरह से एक चम्मच के सहारा सहायता से इसको ऊपर से प्रेस करना है और एक नीचे रख करके उसमें भरना है और हाथों के बीच, हाथों की मदद से इसको प्रेस करके अच्छे से निकाल लेना है। सभी को इसी तरह से करके मैं बना लूँगी। जब आप अपने घर में इस तरह का mithai बनाएंगे ना तो यकीन मानिए सभी को पसंद आने वाली है और बच्चे तो इस पर देखते ही आकर्षित हो जाएंगे, क्योंकि इतना सॉफ्ट और मुलायम बनकर रेडी हुआ है मेरी turkish halva. इसको, इसका नाम है turkish halva. और बताइए कमेंट बॉक्स में कैसा बना मेरा turkish halva. और वीडियो थोड़ा भी यूजफुल लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी तरह से हेल्दी रेसिपी बनाकर एंजॉय कीजिएगा और अपने घर परिवार में बच्चों को सभी को खिलाइएगा।
और गेहूँ के आटे से बनाए तो खाने स्वाद के साथ साथ ये हेल्दी भी है और स्वादिष्ट भी है। तो सभी को पसंद आने वाली है ये वीडियो और घर में बनाएंगे तो सभी तारीफ़ करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।